गुड मॉर्निंग ऑल। आज 19 तारीख हो गई, 19 नवंबर, और एग्जामिनेशन फॉर्म जब से भरे जा रहे हैं लगभग 20 दिन से ज्यादा हो चुके हैं और काफी बच्चों के आ, सवाल जो हैं Instagram, Telegram, ट्विटर, Threads सब जगह पे पड़े हुए हैं, जो आप लोग पूछ रहे हो हमें आ, कि एग्जाम फॉर्म की वेबसाइट चल रही है या नहीं, हमारे एक्स फॉर्म चल रहे हैं या नहीं, या फिर बैक फॉर्म चल रहे हैं या नहीं, कब last date होगी, इस तरीके के सवाल आ रहे हैं। पहली चीज ये बता दें कि सब पे हमने वीडियो पहली चीज तो डाल रखी है, एक वीडियो यूट्यूब ने हटा दी क्योंकि हमें एडिट करना नहीं आता और हमने उसमें सब कुछ मतलब ऐसे ही शो कर दिया था, उसमें आधार कार्ड नंबर और फोटो साइन वगैरह, हालाँकि हमने मैक्सिमम चीजें उसमें ब्लर कर दी थी यूट्यूब के एडिटर टूल की हेल्प से। ठीक है, तो अभी तक की अगर इस वीडियो को आप देख रहे हो, सिर्फ आपको इतना जानना है कि भाई वेबसाइट का क्या हाल है और क्या कुछ चल रहा है, तो आपको पहले ही बता दें कि वेबसाइट इस टाइम पे अंडर मेंटेनेंस है, मतलब वेबसाइट पे काम चल रहा है, शायद उसकी मरम्मत लोग कर रहे हैं, जिन्होंने जो agency ने वो वेबसाइट क्रिएट की है वो उसकी मरम्मत में लगे हैं। हो सकता है एक या दो घंटे या चार घंटे बाद या फिर शाम तक आपको एक सही रिजल्ट मिले। अभी तक की अपडेट क्या है, क्या कुछ चल रहा है। कोई बच्चा अगर कैफे पे जा रहा है और उसको पता चल रहा है कि नहीं भरे जा रहे फॉर्म, तो वो परेशान हो रहा है, उसको इस वीडियो को देखने के बाद ये पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ हो रही है। अगर कैफे वाले के पास कोई बच्चे ने फॉर्म दे रखा है दस दिन से और कैफे वाले ने नहीं भरा, तो बच्चा खुद ये है भाई कि भाई क्यों नहीं भर रहे हो, मतलब कैफे वालों को फिर कि साइट तो चल रही है, उसने भरवा लिया, उसने भरवा लिया। हाँ भाई फॉर्म भरे जा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन पूरे दिन में एक फॉर्म भरा जा रहा है और उसी को लेके अगर एग्जाम्पल दोगे तो वो चीज सही नहीं है। तो हमने इससे पहले एक वीडियो डाली थी जिसमें हमने बताया था कि एक मेल किया गया था कॉलेज को, मतलब यूनिवर्सिटी को एक मेल किया गया, किया गया था और ऑल इंडिया स्टूडेंट्स यूनियन ने वो मेल किया था। इसमें नो डिमांड इन्होंने करी थी कि किस तरीके से बच्चे परेशान हो रहे हैं और किस तरीके से क्या चीज जो है आप इस वेबसाइट की सही कर लो कि बच्चे परेशान ना हो। इन्होंने नौ मुद्दे उठाए थे बात के, उसको हमने लेटर टू यूनिवर्सिटी करके एक थंबनेल है उसमें डिस्कस कर लिया था। इस वीडियो से जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं इससे लगभग पिछली पांचवी छठी या सातवीं आठवीं वीडियो होगी वो, तो उसको एक बार चेक कर लेना, सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। और इस वीडियो में भी हम सारा कुछ क्लियर करेंगे। तो ये जो है वो लेटर तो एक जीमेल के थ्रू भेजा गया था यूनिवर्सिटी को कि भाई आपकी जो agency को आपने जो ठेका दे रखा है इनको एडमिशन कराने का या फिर एग्जामिनेशन फॉर्म कराने का, वो किस तरीके से काम कर रही है। ठीक है, तो इन्होंने सारा कुछ तो उसमें बताया था, लेकिन कुछ पार्ट फिर भी रह गए थे। इन्होंने अभी क्या किया है, सेल्फ फाइनेंस कॉलेज फेडरेशन ने अभी एक कंप्लेन की है इस agency के खिलाफ और ये एक लेटर लिखा है और उस लेटर को भेजा है माननीय राज्यपाल महोदया, राजभवन लखनऊ।
ठीक है, तो वहाँ पे भेज दिया राजधानी में। और विषय क्या लिखा है आपको थोड़ा पढ़ के बता रहे हैं और सारी चीजें इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगी कि क्या कुछ चल रहा है। और अगर आपके पास टाइम नहीं है और आप अभी तक देख रहे हो तो शाम को रोज 8 बजे live session करते हैं, उसमें अपना सवाल पूछ सकते हो कि फॉर्म चल रहे हैं या नहीं, इतना पूछ सकते हो। अगर आपका सवाल ये है कि हमारी क्लास के फॉर्म देख के बता दो या फिर कब last date है, उसके बारे में हमने एक ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखी है जिसमें हमने लिख रखा है, ऊपर ही थंबनेल में हम लगा देते हैं ऑल मेन बैक और एक्स फॉर्म किस तरीके से खुद से चेक करें कि भाई कौन कौन से चल रहे हैं। उसमें हमने पूरा प्रोसेस बताया था, लगभग 4 मिनट की वो वीडियो है, उसे देख लोगे तो सब क्लियर हो जाएगा, ऑल क्लियर है। ठीक है, तो ये जो कंप्लेन करी है सेल्फ फाइनेंस कॉलेज फेडरेशन ने, उसको हम एक बार सब्जेक्ट पढ़ के बता रहे हैं, इसको पढ़ के बताएँगे। जिनके पास ये पहुँच गया अच्छी बात है, जिनके पास नहीं पहुँचा उनको हम समझा देंगे, और जिनके पास ये पहुँच गया तो इसमें टॉपिक वाइज हम पढ़ते चलेंगे और उसमें कमियाँ हम भी थोड़ा एक्सप्लोर उसको करेंगे कि क्या मैटर ये चल रहा है। ठीक है, क्योंकि इन्होंने तो लिख दिया ये कम से कम कितने लाइन होंगे, ये लगभग 25 लाइन होंगी, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, 25 लाइन नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है, इन्होंने सिर्फ संक्षिप्त करके उसको कंप्रेस करके लिखा है, तो हम एक एक चीज को इसमें क्लियर करेंगे। ठीक है, सबसे पहले सब्जेक्ट को पढ़ लेते हैं। सब्जेक्ट में लिखा है कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय अधिकारियों के संरक्षण से परीक्षा agency मनमाना रवैया अपनाकर छात्र छात्राओं के भविष्य से खिलवाड़ करने एवं विश्वविद्यालय द्वारा अराजकताओं पर कार्यवाही नहीं करने तथा छात्र हित में agency को बदलने के लिए विश्वविद्यालय को निर्देशित करने के संबंध में, मतलब मांग क्या करी गई है कि जो इनको पता है, मतलब यूनिवर्सिटी में भाई भीड़ लग रही है बच्चों की, दिक्कत आ रही है फॉर्म में, तो जाहिर सी बात है उनको सब कुछ पता है कि चल क्या रहा है। फॉर्म नहीं खुल रहे हैं बहुत से बच्चों के, उनको पता है क्या चल रहा है। देखो जल्दी से अगर बताएँ आपको वेबसाइट का हाल अभी तक का, या तो फॉर्म ओपन नहीं हो रहा, ओपन हो रहा है तो एक स्टेप पे जाके नेक्स्ट नहीं हो रहा, अगर नेक्स्ट हो रहा है तो कोड नहीं खुल रहे, अगर कोड खुल रहे हैं तो फीस जीरो आ रही है, अगर फीस भी पूरी जमा हो रही है तो फीस फंस जा रही है, अगर फीस फंस भी गई, ऐसे बच्चे बहुत कम हैं। मतलब आपको अगर बताएँ तो लाखों बच्चों ने फॉर्म भरा है और लगभग 10,000 के आसपास बच्चे ऐसे हैं जिनका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हुआ है। अपने ही कॉलेज का एग्जाम्पल दे रहे हैं, एनआरसी कॉलेज थोड़ी दूर है हमसे, लगभग 1 किलोमीटर दूर, तो उसमें एलएलबी फिफ्थ सेमेस्टर के बच्चों ने फॉर्म भरा है। हम उस ग्रुप में हैं क्योंकि हम एलएलबी फिफ्थ सेमेस्टर में हैं फिलहाल।
तो उसमें ग्यारह सौ सड़सठ भी आई है फीस और तीन हजार तीन सौ सैंतीस भी आई है। जब हमने ग्रुप में पूछा दोनों फीस अलग अलग देख के कि ये जो फीस है ये प्राइवेट कॉलेज की है या नहीं, क्योंकि प्राइवेट में हो जाता है फीस ज्यादा। बोल रहा है कि नहीं मैं इसी कॉलेज से बिलोंग करता हूं, क्योंकि ग्रुप में है वो एनआरईसी कॉलेज के। तो ये जो है, ये जो दिक्कत हो रही है एक बच्चे को नहीं हो रही, ये हर दूसरे बच्चे को दिक्कत हो रही है, ठीक है। और इसमें सारा आंकड़ा दिया हुआ है, आप थोड़ा सुनना इसको। तो इन्होंने बताया कि भाई जब यूनिवर्सिटी के सब टीचर को पता है ये चीज तो वो एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं। चलो आगे पढ़ते हैं इसमें, फिर अपने जो विचार है वो भी इस वीडियो के एंड में हम बताएंगे सारा कुछ पढ़ने के बाद, ठीक है। तो इसमें लिख रहा है, महोदया आपको विदित हो चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ में प्रवेश से लेकर परीक्षा में अराजकता चरम पर है, लेकिन agency पर कार्रवाई के नाम पर विश्वविद्यालय के अधिकारी शून्य हैं। वर्तमान में प्रवेश संपादित करने कराने वाली agency से परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन कराए जाने का फॉर्म गतिमान है, लेकिन वार्षिक बैक परीक्षा में चौबीस हजार में से दस हजार फॉर्म और सेमेस्टर परीक्षा में एक लाख परीक्षा फॉर्म में से केवल चार हजार ही फॉर्म भरे जा सके हैं। हम तो एक लाख में से दस हजार का आंकड़ा मान रहे हैं, इन्होंने तो चार हजार का आंकड़ा बताया कि एक लाख जो बच्चे फॉर्म अप्लाई करेंगे उसमें से चार हजार फॉर्म भरे जा सके हैं, जो कि तेईस दिन के हालात है। चार हजार फॉर्म इस वेबसाइट पे एक दिन में भरने के रिकॉर्ड भी हैं, और रिकॉर्ड नहीं है वो, ये नॉर्मल है, ठीक है, क्योंकि हर जिले से फॉर्म भरे जाते हैं। फिर CCS University इतनी छोटी नहीं है, ए प्लस प्लस ग्रेड है स्कोर, ठीक है। तो इसमें हो गया इतना। agency तेईस दिन में कम आ, कम संख्या वाले आ, परीक्षा फॉर्म भराने में विफल है, तो विश्वविद्यालय एवं शासन के अनुरूप तय सीमा में तय समय में आ, किस तरह परीक्षा परीक्षा प्रक्रिया पूर्ण होना शोचनीय है, ठीक है। ये सब कुछ हो गया। आगे इन्होंने लिखा है अगले पैराग्राफ में कि मेरिट प्रक्रिया में बार बार मेरिट बदलना, आपको पता होगा यही agency है, जब मेरिट लगनी थी आज नोटिस के हिसाब से मेरिट लगी कल, इन्होंने एक कारण दिया कि भाई मेरिट को हम सही करके बिल्कुल कोई गलती ना हो देख के लगा रहे थे, तो इन्होंने ये कारण दिया। और जब मेरिट लगाई उसमें बच्चों के फोन नंबर भी डाल दिए, तो टीचर ने उनको हटा के मतलब काट वाट के और तब करे, और बच्चों ने उनके फोटो वोटो खींच के ग्रुप में भी डाल दिए, तो ये बड़ी गलती हुई। और उसमें ऐसे भी हुआ जिसका फर्स्ट में नाम आ गया, फर्स्ट में नाम अगर आ गया, रूल ये है फर्स्ट अगर मेरिट में नाम आ गया इसमें और आपने एडमिशन नहीं लिया तो सेकंड में नाम नहीं आने का, फिर ओपन में आएगा, चाहे तो दो लगे मेरिट या तीन लगे, ओपन मेरिट में नाम आएगा, लेकिन उन्होंने सेकंड में भी नाम दे दिया उनके, तो वे भी गलती है, ठीक है। इनसे फिल्टर भी सही तरीके से वो चीज नहीं हुआ कि किस बच्चे का कैसे नाम आया है और फोन नंबर अलग से छापे, ठीक है। तो वही चीज इन्होंने लिखी है कि प्रवेश प्रक्रिया में बार बार मेरिट बदलना, मेरिट को कैंसिल करके कि चलो गलती हो गई दूसरी डाल रहे हैं, बच्चे को पता कि भाई उसका ऑफर लेटर निकल गया, जाके देखा तो भैया मेरी हट गई। ठीक है, इस तरीके से हुआ। पंजीकरण नहीं होना जैसे मुद्दे किसी से छिपे नहीं है। प्रवेश में विश्वविद्यालय की किरकिरी होने के बाद भी परीक्षा जैसा महत्वपूर्ण कार्य अकुशल agency को देना विश्वविद्यालय अधिकारियों की सूचिता पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। ठीक है, आगे इन्होंने लिखा है कि विश्वविद्यालय अधिकारियों के <clears throat> ऐसे क्या निजी हित अथवा विवशता है कि अपरिपक्व agency से विश्वविद्यालय परीक्षा या फिर प्रवेश जैसे महत्वपूर्ण कार्य कराने के लिए विवश है। विश्वविद्यालय के कुछ वरिष्ठ अधिकारी सप्ताह में एक से दो दिन बैठकर काम करते हैं, बाकी समय कार्यवाहक अधिकारियों के भरोसे विश्वविद्यालय चलता है। ऐसे में ना तो छात्रों की समस्या का निदान होता है और ना ही कनिष्ठ अधिकारी किसी निर्णायक भूमिका में होते हैं। agency के पास शिक्षा जैसे कार्य का अनुभव नहीं होना और लगातार समस्याओं से ग्रसित होना, उसके बाद भी कुलपति महोदया द्वारा agency पर कार्यवाही नहीं किया जाना सन संहेदास संदेहास्पद है। मतलब इस पे डाउट लग रहा है कि क्यों वो, उनको पता है यूनिवर्सिटी को, लेकिन क्यों इस पे एक्शन नहीं ले रहे हैं, क्यों एक्शन नहीं ले रहे हैं। उनको सारा पता है कि क्या दिक्कत आ रही है, लेकिन क्यों उस पर एक्शन नहीं लिया जा रहा है मेल करने के बाद भी। इसके आगे लिख रहा है कि नैक ए प्लस प्लस ग्रेड विश्वविद्यालय की छवि शायद इस तरह की नहीं होती। इन्होंने बताया कि नैक ए प्लस प्लस ग्रेड के लिए इन्होंने बहुत बखान करे थे यूनिवर्सिटी ने, ऐसी छवि नहीं होती उनकी। आगे लिखा है कि छात्र प्रवेश परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन भरने जैसे छोटे कार्य के लिए विश्वविद्यालय एवं अधिकारियों के दफ्तर, दफ्तरों की कठपुतली बनकर रह जाए। विश्वविद्यालय शायद नहीं चाहता कि समस्या का हल निकले और समस्याओं से छात्र आए दिन विश्वविद्यालय जूझते रहे। ठीक है, तो ये हो गया एक पेज। इसके अलावा बहुत छोटा सा पार्ट अगले पेज पे लिखा है, तीन लाइन, उसको भी देख लेते हैं। इसमें लिखा है कि महोदया, मतलब जो लखनऊ में जिनके पास ये मेल भेजा, ये जो कंप्लेन भेजी है, उनको लिखा है महोदया, विश्वविद्यालय में प्रवेश परीक्षा जैसे कार्य संपादित करने वाले agency को छात्र हित में तत्काल बदलकर अन्यत्र agency से कार्य कराना अपेक्षित है। अन्यथा की स्थिति में विश्वविद्यालय शासन की मंशा के अनुरूप न तो समय से परीक्षा फॉर्म भरा जब भरा पाने में सक्षम होगा और न ही परीक्षा कराने में, और इसमें पूर्ण रूप से जो प्रभावित होगा वो केवल छात्र होगा। भाई सेमेस्टर का मतलब क्या होता है? देखो ये तो हो गया इसका, और क्या लिख रखा है इस विषय में आपसे व्यक्तिगत हस्तक्षेप की आशा है, कृपया छात्र हित प्रभावित ना हो, ये करके इन्होंने लेटर कर दिया, खत्म। अभी आपसे पूछ रहे हैं कि सेमेस्टर का मतलब क्या होता है। सेमेस्टर होता है छह महीने, ईयर मतलब क्या होता है सालाना, मतलब बारह महीने। सालाना अगर कोई क्लास होगी तो सालाना मतलब साल भर के बाद पेपर होगा। साल भर में जहाँ बारह महीने नहीं करते हो जाता है भाई, नौ महीने दस महीने हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। सेमेस्टर होता है छह महीने, सेमेस्टर अपने आप में कम है, छह के पांच हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक एक सेमेस्टर सॉरी एक महीना छोड़ के अगले महीने में पेपर, मतलब बच्चा एडमिशन के लिए फॉर्म जमा करने गया है और उसको ये पता है कि भाई मेरे अगले महीने पेपर है, एक महीना बीच में छोड़ के अगले महीने मेरे पेपर है। और यूनिवर्सिटी क्या करती है, फिर एक लेटर डाल देगी कि भाई बच्चों के परीक्षा, बच्चों के जो है कवर कराओ बहुत जल्दी। भाई अपने आप ट्रैक से आपका सब कुछ हट रहा है, वो चीज भी चलो साइड में करो उस चीज को भी। भाई परीक्षा फॉर्म के लिए तो दिक्कत है ना। भाई बच्चा क्या कर रहा है, बच्चे ने एडमिशन ले लिया, बच्चा पढ़ाई करेगा या परीक्षा के लिए परेशान रहेगा? भाई अगर आपको पता है कि आपके परीक्षा फॉर्म भरने में दिक्कत आ रही है तो कहां से आप पढ़ पाओगे? आप उसी के लिए परेशान रहोगे भाई परीक्षा फॉर्म भरा भी जाएगा या नहीं भरा जाएगा, या मैं फिजूल पढ़ रहा हूं। बच्चा हर दिन चक्कर काटेगा कैफे के। तो ऐसा है, अभी अगर इसका कंक्लूजन की बात करें, अगर देखो वेबसाइट फिलहाल हमने ये वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले चेक करी वेबसाइट, रात हमने अपने Telegram ग्रुप में एक भेजा था, एक स्क्रीनशॉट भेजा था, क्योंकि हम हमें काफी बच्चों ने बोला कि एक परीक्षा फॉर्म भर के दिखा दो, और हमने ग्रुप में Telegram ग्रुप में भी और व्हाट्सएप का चैनल है उस पर भी भेजा, और उन पे हमने लिखा कि आ, हमने लिखा कि भाई हमारे पास वेबसाइट का ये हाल है, क्या आपके पास भी यही हाल है, एक बार चेक करके बता दो। क्योंकि ऐसा होता है, हम पिछले दस साल से ज्यादा हो गए फॉर्म भर रहे हैं और CCS University से भली भांति परिचित है। CCS University को तो साइड में कर दो, लेकिन अगर कोई फॉर्म चलते हैं SSC, Delhi police, D triple S B, D S, मतलब जो भी फॉर्म चलते हैं, ऐसा होता है कि अगर वेबसाइट ओपन नहीं है, पूरी रात आपने मेहनत करी, वेबसाइट ओपन नहीं है, और आप कैफे पे जाते हो और आपको कोई बताता है वेबसाइट तो बहुत बढ़िया चली, तो आप क्या कहोगे कि भाई पता नहीं कैसे चली, तुम्हारे यहाँ पे क्या नेटवर्क है। तो नेटवर्क की बात होती है, ऐसा नहीं तुम्हारे यहाँ पे नेटवर्क की बात होती है, नहीं। अगर आपके यहाँ पे एयरटेल पे, अभी दिल्ली पुलिस का एग्जांपल देते हैं हम, दिल्ली पुलिस के एडमिट कार्ड निकल रहे हैं, दिल्ली पुलिस में एनआर रीजन वाली वेबसाइट बंद दिखाएगा। अगर आप एयरटेल से चलाओगे, आप जियो से निकाल लो, निकल जाएगा तुरंत। तो ऐसे हो जाता है, कोई वेबसाइट एयरटेल से नहीं खुलती तो जियो से खुलती है, जियो एयरटेल से नहीं खुलती तो वीआई से खुलती है, तीनों में से एक से खुल जाएगी, ठीक है, इस तरीके से होता है, ठीक। तो हमने आप लोगों से पूछा कि भाई वेबसाइट सही चल रही है या नहीं, तो आप में से एक भाई का मैसेज आया कि सही चल रही है, लेकिन उसका अगले ही दस सेकंड में रिप्लाई आ गया कि आप, आपने जैसे स्क्रीनशॉट दिया है वैसे ही हो गई अब, ठीक है। तो ये हाल है वेबसाइट का। और अभी भी हमने चेक करा, अंडर मेंटेनेंस दिखा रहा है, शायद इस पे काम चल रहा है। देखो जो पहली जो इससे पहली जो लेटर यूनिवर्सिटी को भेजा था उसमें नौ पॉइंट थे, उन नौ पॉइंट में जो मेन मेन मुद्दे हैं हम आपको, अगर आपने नहीं देखी तो यहां पे बता दे रहे हैं। सबसे पहली चीज तो आप फॉर्म भरना स्टार्ट करते हो, मान के चलो फॉर्म खुल गया, इजीली खुल गया आपका, आपका पहला जो मेन स्टेप होता है वो आ गया। उसमें सबसे कॉम्प्लिकेटेड क्या चीज है, आपका फोटो साइन लगाना। उसको आप फोन से इजीली नहीं लगा सकते, उसमें हाइट और विड्थ, मतलब लंबाई और चौड़ाई का हिसाब है कि कितनी लंबाई कितनी चौड़ाई, पिक्सल वगैरह का हिसाब है, वो चीज करोगे तो लग जाएगा।
थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए तो भी चल जाता है। हमने करे हैं फॉर्म तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए तो चल जाता है। साइन के हिसाब से बात करें तो, क्योंकि साइन हमसे हो गया था एक बार तो वो ले लिया था, ठीक है। उसके अलावा दसवीं की मार्कशीट अपलोड कराएगी यूनिवर्सिटी पीडीएफ में और बारहवीं की कराएगी। उसके बाद बाकी की डिटेल मांगेगी, चलो वो भी सही है। सबसे पहली चीज तो फोटो साइन लगा लिया, वो कोई बात नहीं है। हालांकि पिछले साल से यूनिवर्सिटी ने ये बंद कर रखा था, क्योंकि भाई एडमिशन के टाइम पे सब था उनके पास, फोटो साइन ऑटोमेटिकली आते थे। बच्चे फोटो साइन में गलती कर देते हैं तो इन्होंने फोटो साइन को हटा दिया था, जो पुरानी वेबसाइट थी। अभी क्या है, दसवीं की मार्कशीट और बारहवीं की मार्कशीट भी मांग रहे हैं। तो इस पे आपत्ति जताते हुए उन्होंने कहा था कि भाई जब आपने एडमिशन लिया था तब आपने फॉर्म, आपने ये डॉक्यूमेंट लिए नहीं थे क्या, जो आप दोबारा अपलोड करा रहे हो? अपलोड कराने का मतलब क्या है आपसे, आपका मतलब क्यों करा रहे हो अपलोड? आपके पास नहीं है क्या हमारे डॉक्यूमेंट? भाई जब आप डॉक्यूमेंट, जब आप स्कॉलरशिप का फॉर्म लोगे तब भी आप तीन सेट बनवा के लोगे। किसी किसी कॉलेज में नहीं होता होगा, लेकिन फिर भी कॉलेज के पास पर्याप्त डॉक्यूमेंट होते हैं। लेकिन फिर भी जितनी भी बार आप कुछ कराने जाओगे, लाओ दसवीं बारहवीं की मार्कशीट, थोड़ा सा कुछ काम हुआ, लाओ दसवीं बारहवीं की मार्कशीट। भाई क्या करते हो दसवीं बारहवीं की मार्कशीट का आप? ऐसे इस agency ने कर लिया कि भाई आप फॉर्म भर रहे हो, बैक फॉर्म भर रहे हो, लाओ दसवीं बारहवीं की मार्कशीट, आपके पास है नहीं क्या दसवीं बारहवीं की मार्कशीट? वो चीजें इसमें लिखी हुई है, ठीक है। तो इस तरीके से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक इन्होंने उठाए हैं। इन्होंने डिमांड उसमें करी थी कि भाई वेबसाइट को इतना इजी बना दो कि भाई एक तो फॉर्म भरने में दिक्कत नहीं होने की, फॉर्म इजीली भरा जाएगा और बच्चों को कोई दिक्कत नहीं होने की, बच्चा परेशान चल रहे हैं बहुत ज्यादा, और कैफे वाले उस कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म को देख के सौ से दो सौ रुपए चार्ज कर रहे हैं। सही बात है। और ये इस फॉर्म के लिए पांच सौ रुपए भी लिए तो कम है, क्या पूरे दिन का टाइम लग रहा है, तो कम से कम इतना छात्र हित में सोचना चाहिए। भाई अगर आप ये बोलोगे ना, आपके भी दिमाग में रहेगा कि भाई एक मतलब मान के चलो छोटी सी सड़क है और उस पर अगर एकदम से यात्रियों को छोड़ दिया जाए तो ना तो ये निकल पाएगा ना वो निकल पाएगा। ऐसा नहीं होता भाई। जो agency जाती है ना, agency इस तरीके से होता है, जब agency के बारे में हम बार बार बोल रहे हैं तो आप एक चीज समझो, इनके टेंडर लिए जाते हैं। यूपी पुलिस के अभी टेंडर की प्रक्रिया चल रही है। वो क्या करते हैं कि वो निकालते हैं कि भाई हमारा एक पोर्टल बनवाना है हमें, दो लाख बच्चे लगभग फॉर्म भरेंगे, उनके एडमिट कार्ड निकालने की जिम्मेदारी आपकी होगी, उनके रिजल्ट चढ़ाने की, क्या आप भर पाओगे? तो उसमें जो agency है वो आवेदन देती है कि भाई हमें हमें हम करवा देंगे, हमें दियो आप पच्चीस लाख रुपए। कोई बोलेगी कि भाई हमें दियो आप बीस लाख रुपए, कोई बोलेगी हमें दस लाख ही दे दियो हम कर देंगे। तो मान के चलो यूनिवर्सिटी ने बोल दिया भाई कर लोगे सही है, लिखवा ले सब कुछ, लाओ दस लाख रुपए, दस लाख रुपए हम तुम्हें दे देंगे, करवाओ काम शुरू। अब भाई जो क्वालिटी जिसकी खराब रहेगी, दस लाख रुपए में जो काम कर रहा है वो काम कैसा करेगा आप देख लो, ठीक है। अगर आप कहोगे वही चीज कि भाई अगर एक साथ ट्रैफिक पे बच्चे जाएंगे तो भाई दिक्कत आएगी। भाई फेसबुक नाम सुना है आपने, उस पर देखो रात के बारह बजे चले जाओ। अगर आप कहोगे रात के बारह बजे तो बहुत ज्यादा ट्रैफिक नहीं होता, दिन के बारह बजे आ जाओ। भाई कभी वो वेबसाइट नहीं बोलने की दुनिया है उस पर पूरी।
और आपसे पूरा का पूरा एक यूपी का भी छोटा सा पार्ट नहीं संभल रहा, तो वो चीज, वो चीज तो एक्सक्यूज है। और लगभग हर agency, जो आप यूपी पुलिस की वेबसाइट देखिए वो भी ऐसी चलेगी अब, लेकिन इसने तो ज्यादा बुरी हालत कर दी। एसएससी की वेबसाइट देख लो, एसएससी को लिखना पड़ता है अपने नोटिस में कि भाई हमारी जिम्मेदारी नहीं है, लास्ट तक मत रुकना, भाई वेबसाइट को इंप्रूव करना चाहिए, ठीक है ना। तो ये सब चीज थी, हमने इस वीडियो में काफी कुछ आपको क्लियर कर दिया। लगभग 20 मिनट की ये वीडियो रिकॉर्ड हो, हो चुकी है, ठीक है। 19 मिनट 22 सेकंड हो गए, तो 20 मिनट तक रिकॉर्ड, 20 मिनट लग, लगभग की कर लेंगे। तो हमने इस वीडियो में क्लियर कर लिया। काफी बच्चे आ, सवाल आए हुए हैं, काफी बच्चों के सवाल आएंगे अभी, तो ये वीडियो अगर चली जाएगी तो काफी कुछ उनको पता चल जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही कोई भी अपडेट आएगी तुरंत से वीडियो डाल देंगे। कैफे पे होंगे तो कैफे पे वीडियो डाल देंगे, जहां पे भी होंगे आपको सूचित हम कर देंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहां पे आप मोस्ट एक्टिव हो वहां पे हमें फॉलो कर लेना, वहीं पे आपको पता चल जाएगा। और रील वगैरह तो शायद डालेंगे नहीं डालेंगे, वैसे डाल देंगे, लेकिन Instagram पे भी हम काफी एक्टिव रहते हैं, तो वहां पे भी आप लोग मैसेज वगैरह करके कुछ पूछ सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड करते हैं, बाकी टेंशन नहीं लेनी है आपको। अगर मान के चलो आपको छोटी सी चीज बताएं, 23 तारीख last date है एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की, और 23 तारीख तक ये सब कुछ चलता रहा तो जाहिर सी बात है last date बढ़ जाएगी। अभी back form BA BSc BCom MA MCom के फॉर्म चल रहे थे और स्कीम आ गई थी कि 20 तारीख है पेपर की। जब उनको पता चला कि भाई फॉर्म ही नहीं भरे जा रहे आपकी वेबसाइट पे, तो उन्होंने क्या करा, उस जो डेट शीट है उसको कर दिया पोस्टपोन कि भैया हम डेट शीट बाद में डाल लेंगे, आप, आप पहले फॉर्म भर लो, क्योंकि अगर डेट शीट रहती है और फॉर्म नहीं भरे तो बच्चे यूनिवर्सिटी पहुंचेंगे, हंगामा काटेंगे। तो वो सब चीज थी। सारा कुछ हमने वीडियो बना रखी है, हर टॉपिक पे वीडियो बना रखी है। डेट शीट पोस्टपोन हुई, कौन सी की एक्सटेंड हुई, सब कुछ फॉर्म भरने तक की वीडियो डाल दी थी यूट्यूब ने, वो तो हटा दी, दोबारा से वीडियो डाल देंगे, लेकिन वेबसाइट चलेगी तब, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। कोई सवाल, कोई डाउट, कोई क्वेरी हो, रात को 8 बजे रोज लाइव सेशन करते हैं, लगभग 2.5 महीने से कंटिन्यू कर रहे हैं। 8 बजे लाइव सेशन को ज्वाइन कर लेना। अभी भी अगर आप चैनल पे जाके चेक करोगे तो काउंटडाउन टाइमर चल रहा होगा उस वीडियो का। तो रात को 8 बजे मिलते हैं, जो भी अपडेट रहेगी दिन के सारे नोटिस डिस्कस करते हैं, उसके जस्ट बाद आपके सवालों की को डिस्कस करते हैं, जो भी हाल रहेगा वेबसाइट का, अगर सही हो गई वेबसाइट तो वीडियो भी डाल देंगे और लाइव सेशन में भी बात कर लेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।